तो हेलो एवरीवन, तो आज का हमारा टॉपिक है Cosmetic effect of dinacharya. तो ये swasthavritta का पेपर वन का टॉपिक है, पार्ट ए का। तो ये काफ़ी बार पूछा जाता है एग्ज़ाम में, तो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो इसका ये कि दिनचर्या में सौंदर्य वर्धन उपायों का वर्णन, कि आयुर्वेद में किस तरह जो सौंदर्य वर्णन है उसका उपाय बताया गया है। तो इसमें पहले आ जाता है डेफिनेशन ऑफ कॉस्मेटिक्स। ये क्या डेफिनेशन है कॉस्मेटिक की? Cosmetic are care substances used to enhance the appearance and odour of human body. कि ऐसे सबस्टांसेस जो केयर करें ह्यूमन बॉडी की बाय इन्हांसिंग अपीयरेंस और ऑर्डर। जो भी हमारी अपीयरेंस है, हम किस तरह से दिखते हैं और हमसे कैसे ऑर्डर क्या खुशबू आ रही है या किस तरह का हमारा बॉडी है, उसके बारे में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है कॉस्मेटिक्स। तो एफडी और यूएसए ने डेफिनेशन दी है कॉस्मेटिक की, intended to be applied to the human body for cleansing, beautifying, promoting attractiveness or altering the appearance without affecting the body structure or function. तो इसका मतलब है कि कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, क्लीन करते हैं बॉडी को, ब्यूटीफाई करते हैं, अट्रैक्टिवनेस को प्रमोट करते हैं और जो हमारी अपीयरेंस है उसको चेंज करते हैं, लेकिन बिना बॉडी के स्ट्रक्चर और उनके फंक्शन को इफ़ेक्ट किए हुए। फिर आ जाता है ब्यूटी जो है ये परफेक्ट बैलेंस होना चाहिए इनर और आउटर सेल्फ इंडिविजुअल का। अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा जो ब्यूटी है वो हर एक इंडिविजुअल की डिज़ायर है, ताकि वो प्लेजर मिल सके, एक प्लेजर होता है एक सेंस का। तो जो ब्यूटी है जो सिर्फ एक वुमेंस तक ही नहीं सीमित है, वो मेंस के लिए भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। वो इतने ही मेन जो हैं वो भी इतने ही कॉन्शियस होते हैं ब्यूटी के लिए। तो जैसे हम देखते आ रहे हैं कि जो मेल एनिमल्स हैं वो भी कितने ब्यूटीफुल होते हैं, लायन को देख लो वो भी कितना है वेल ब्यूटीफुल एस्टेब्लिश, इतना अच्छे से होता है। तो ये आ, पहले से ही ये ब्यूटी का जो कंसेप्ट है वो चला आ रहा था आयुर्वेदा में भी। तो हम नेक्स्ट जो हम देखेंगे कि आयुर्वेदा में क्या कौन सी ऐसी चीज़ें हैं हम जो डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं जो कि बहुत हेल्पफुल हैं कॉस्मेटिक वे में। तो आ, हम ये ट्वेल्व चीज़ें जो हैं मतलब आ, जो हम डेली बेसिस पे करते हैं या फिर कर सकते हैं ताकि हमारा जो अपीयरेंस है, हमारी ब्यूटी है वो बढ़े। तो उषा जलपान सबसे पहले हम करते हैं, मतलब उषा जलपान हो गया पानी को पीना, ड्रिंकिंग वाटर। तो हमें वॉशरूम जाने से पहले ही ये कर्म जो है वो करना चाहिए। इसमें शीतल जल का सेवन जो है उत्तम माना गया है। तो आ, सबसे पहले क्या है कि हर रोज़ हमें उठ के चार अंजलि जो जलपान है सुबह उठ के पीना चाहिए। तो उषा जलपान के गुण क्या हैं कि अगर हम रोज़ और जो पानी है सुबह उठ के पीते हैं तो उससे क्या लाभ होते हैं हमें। तो ये चक्षुष है, मतलब हमारे आँखों को आँखों के लिए बेनिफिशियल है, हमारी आँखों की रोशनी बढ़ाता है, हमारे मेधा शक्ति जो है वो बढ़ती है उससे, जरा और व्याधि को कम करता है, नाश करता है उनको। नेक्स्ट आ जाता है शरीर चिंता। तो शरीर चिंता क्या हो गया, हमें हम जैसे भी कोई वॉशरूम जाता है तो उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, जल के द्वारा अपने प्राइवेट पार्ट्स को साफ करना चाहिए। इससे क्या होता है, कांति बल बल मिलता है, कांति बढ़ती है, पवित्र बनाता है बंदे को, और आयुष्य और जो लाइफ लॉन्गेविटी जो बढ़ाता है हमारी, और अलक्ष्मी कली पाप हर, मतलब जिसको पैसों की कमी है या फिर कोई भी उसका इविल है, कोई भी बुरी नज़र है, शक्ति है, वो भी उसको दूर करता है। फिर आ जाता है पाद प्रक्षालन। तो पाद प्रक्षालन हो गया कि हाथ और पाँव को धोना, हैंड वॉश करना या फिर पाँव को वॉश करना। इससे क्या होता है, इनकी शुद्धि होती है। एक तो हाथ और पैरों की शुद्धि होती है, मल श्रम हर, मतलब जो भी मल है वो दूर होता है, थकावट दूर हो जाती है। वृष्य है, एफ्रोडेसिक है, मतलब चक्षुष्यम है, मतलब आई साइट जो अच्छी होती है, और राक्षस अपहम, मतलब जो भी राक्षस हैं वो हमसे दूर रहते हैं। नेक्स्ट है मुख प्रक्षालन। तो मुख प्रक्षालन हम दो तरह से कर सकते हैं, एक तो शीतल जल से और दूसरा उष्ण जल से। तो अगर हम शीतल जल यूज़ करते हैं तो रक्त पित्त हर, मतलब जितने भी हमारे रक्त और पित्त अगर हमारा ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो उसको कम करेगा। जितने भी पिंपल्स हैं, कोई भी मतलब एक्ने है, कुछ भी है जो फेस पे, तो उसको कम करता है।
शाइयों को भी कम करता है। फिर उष्ण जल से अगर हम करते हैं फेस वॉश तो क्या होता है, कफ और जो वात दोष होते हैं उनका शमन होता है, स्निग्धता लाता है ये, और मुख शोष विनाशम, मुख का जो शोष है उसको कम करता है। फिर आ जाता है दंत धावन। दंत धावन हो गया दातुन करना। तो हम जैसे आजकल ब्रश करते हैं तो उससे क्या होता है, तो आयुर्वेद में तो दंत धावन दातुन के लिए बताया गया है। तो उन्होंने बारह उंगल दातुन के लिए बोला था और अपने अंगुष्ठ के समान जो मोटी दातुन है उसका प्रयोग के लिए बोला था। लेकिन आजकल जैसे हम ब्रशेस यूज़ करते हैं तो उससे क्या लाभ है, तो दुर्गंध नाशक, जो भी फाउल स्मेल होगी वो नहीं होगी माउथ में। कफ हरा, जो भी कफ कफ अगर ज़्यादा बढ़ा है तो वो भी नहीं होगा। विशुद्ध करम मतलब क्लैरिटी लाएगा मुख में, रुचिकर और टेस्ट खाने में अच्छे से आएगा। फिर आ जाता है अंजन। तो अगर हम देखते हैं कि अंजन का प्रयोग जो हम बोलते हैं कि नित्य मतलब रोज़ करना चाहिए, सौवीर अंजन का प्रयोग जो है, तो इससे क्या होता है, सुख कर, एक तो हमारे आइस में से लगता है सुख की प्राप्ति होती है, और जितनी छोटी छोटी चीज़ें हैं उसको हम देखने में सक्षम होते हैं, और जो नेत्र का मल है वो भी दूर हो जाता है और सुंदरता को भी बढ़ाता है अंजन। प्रतिमर्श नस्य, तो प्रतिमर्श नस्य होगा कि रोज़ हमने कटु तेल का प्रयोग करके नस्य करना है। तो इससे क्या है, अगर किसी में कफ की प्रिडोमिनेंस है, कफ बढ़ा हुआ है, तो हमें सुबह उठ के इसका प्रयोग करना है। अगर पित्त का प्रकोप है तो दिन में यूज़ करना है, वात का तो शाम को यूज़ करना है। तो हमें पता है कि हम अनु तेल की ड्रॉप्स डाल सकते हैं, तो टू टू ड्रॉप्स है ना, तो दोनों नासारंध्रों में। तो इसका लाभ क्या है, सु सुगंध वदन, मतलब हमारा जो बॉडी से अच्छी मतलब फ्रेगनेंस आएगी, स्निग्ध स्वर, स्वर बहुत ही अच्छा हो जाएगा, और निवली पलित व्यंग मतलब एजिंग को ये प्रिवेंट करेगा, और जो हेयर जो हमारे पहले ही ग्रे हो जाते हैं तो वो नहीं होंगे इससे। फिर आता है अभ्यंग। हमें हर रोज़ जो है वो अभ्यंग करना चाहिए। तो इससे क्या होता है, अभ्यंगम आचार्य नित्यम सजरा श्रम वातः, मतलब जरा और श्रम और वात, इसका क्या होता है, शमन होता है। दृष्टि प्रसाद, आँखों की रोशनी अच्छी होती है। पुष्ट आयु मतलब आयु की वृद्धि होती है, और स्वप्न सुत्वक सुत्वक दार्ढ्यकृत मतलब स्व स्वप्न अच्छे से आता है, त्वक हमारी अच्छे दृढ़ बनती है त्वक अभ्यंग करने से। फिर है शिरोभ्यंग। तो शिरोभ्यंग मतलब हेड मसाज, जो हमें ये भी हमें रोज़ करनी चाहिए। इससे खालित्य पालित्य और केश पतन जो है वो नहीं होता है, केश ब्लैक रहते हैं, दृढ़ मूल मतलब स्ट्रांग होते हैं और विशेष रूप से बढ़ते हैं, मतलब लंबे होते हैं बाल इससे। फिर है पाद अभ्यंग। तो हमें पाँव में अभ्यंग भी रोज़ करना चाहिए। इससे क्या होता है, जो भी जैसे ड्राइनेस है, रफनेस है, ठीक है, रूक्षता है, श्रम है, ये इनको कम करता है। सुकुमार्य मतलब अच्छी अपीयरेंस होगी। फिर बल स्थिर, बल को स्थिर बनाए रखता है और दृष्टि प्रसाद मतलब आंखों के लिए भी ये बेनिफिशियल है। फिर आता है उद्वर्तनम। उद्वर्तनम हो गया ऑयल मसाज, तो ये भी हमें रोज़ ही करनी चाहिए। तो उद्वर्तनम कफाहरम मेदसा प्रविलायनम, कफ को कम करता है, मेद को भी ये कम करता है। स्थिरीकरणम अंगानाम मतलब अंगों को, मतलब कोई बॉडी पार्ट्स को उनको स्टेबल बनाता है। त्वक प्रसाद करम परम मतलब जो हमारी स्किन है उसको ग्लोई बनाता है, ग्लो आता है हमारे स्किन में। फिर है स्नान। तो स्नान जैसे हमें पता है नहाना रोज़ चाहिए। इससे क्या होता है, जो दुर्गंधता है वो दूर होती है। गौरवता, तंद्रा, कंडू, मलम, अरोचकम, ये सब क्या है, कम, इसको दूर करता है इनको स्नान। स्वेद हर, तो हमें पता ही है स्वेट अगर है किसी को तो स्नान करने से वो फ्रेश हो जाएगा। स्नान से पवित्रता आती है, वृष्यता बढ़ती है, आयु की वृद्धि होती है, श्रम, स्वेद और मल को कम करता है स्नान, शरीर बल को बढ़ाता है। फिर है अनुलेपन। तो अनुलेपन करना क्या हो गया, अनुलेपन हो गया कि हमें लेपन करना, लेप करना किसी भी चीज़ का, कोई भी पैक लगाना। तो इससे क्या होता है, सौभाग्य, वर्ण, प्रीति और ओज की वृद्धि होती है। स्वेद, श्रम, दुर्गंध और विवर्णता भी नष्ट हो जाती है अनुलेपन करने से। तो कौन कौन सी आयुर्वेदिक मेडिसिन जो हैं वो एज अ Cosmetic वर्क करती हैं, तो हमारे अलग अलग आचार्यों ने अलग अलग चैप्टर्स में, अलग अलग संहिताओं में इसका वर्णन किया गया है। जैसे आचार्य चरक ने वर्ण द्रव्य बताए हैं, कुष्ठघन बताए हैं, कंडुघन बताए हैं, व्यवस्थापक बताए हैं। तो ये सारे क्या Cosmetic इफेक्ट ही शो कर रहे हैं अपने अपने लेवल पे। तो हम इसको लेप, प्रलेप, उपनाहा, अंजन अलग अलग फॉर्म्स में यूज़ कर सकते हैं। तो होप कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। तो इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए तो इसे सब्सक्राइब करो इस चैनल को, और इस टॉपिक के जो नोट्स हैं हमारी ऐप पे आ, मिल जाएंगे। तो ऐप का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। Thank you.